sita ram चरित अति पावन, मधुर सरस अरु अति मन भावन। पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए, पिय की प्यास बुझत न बुझाए। सिया राम सिया राम सिया राम जय सिया राम। ramayan का प्रथम कांड बाल कांड। ओम श्री गणेशाय नमः। गणेश जी का मंत्र। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। गायत्री मंत्र। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। विष्णु मंत्र। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिमध्यामगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। लक्ष्मी मंत्र। विष्णुप्रिय नमस्तुभ्य नमस्तुभ्य चतुर्थे अतहस्ते नमस्तुभ्य समृद्ध कुरु मे सदा। नमो नमस्ते महामाया श्री पीठसु पूजिते शंख चक्र गदाहस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। श्री शिव मंत्र। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवामी सहितं नमामि। श्री दुर्गा मंत्र। सर्वमांगल्य मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। श्री सरस्वती मंत्र। ओम वीणावाणी सरस्वती पुस्तकधारिणी सरस्वती हंसवाहिनी सरस्वती ज्ञानदायिनी नमोस्तुते। ओम मां ब्रह्माणी नमोस्तुते। श्री गणेश मंत्र। ओम गण गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धि विनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
श्री लक्ष्मी मंत्र। ओम महालक्ष्मी नमो नमः। ओम विष्णु प्रियाय नमो नमः। ओम धनं प्रदाय नमो नमः। ओम विश्वजनन्ये नमो नमः।
हम अपनी कथा आरंभ करते हैं। एक बार चार सनकादि मुनि सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार भगवान विष्णु के वैकुंठ धाम आए। द्वार पर जय विजय ने उन चारों को रोक लिया और कहा, भगवान विष्णु अभी विश्राम कर रहे हैं, आप सबको अंदर जाने की आज्ञा नहीं है। ये सुनकर चारों ने उन दोनों को श्राप दे दिया कि जाओ, तुम तीनों को तीन बार भूलोक में राक्षस रूप में अवतार लेना होगा, जन्म लेना होगा। फिर भगवान विष्णु बाहर आए और उन चारों से निवेदन किया कि उनका उद्धार करें, उनको शाप मुक्त करें। तब चारों ने ये कहा कि तीनों जन्मों में भगवान विष्णु किसी न किसी रूप में आके उन तीनों जन्मों का अंत करेंगे और जय विजय वापस अपने वैकुंठ धाम आ जाएंगे। फिर जय ने हिरण्यकश्यप के रूप में जन्म लिया और विजय ने हिरण्याक्ष के रूप में। हिरण्याक्ष का वध भगवान विष्णु ने वराह रूप में किया और हिरण्यकश्यपु का नरसिंह रूप में। फिर हिरण्यकश्यपु ने रावण के रूप में जन्म लिया और हिरण्याक्ष ने कुंभकर्ण के रूप में। रावण और कुंभकर्ण का अंत भगवान राम ने किया। फिर रावण ने शिशुपाल के रूप में जन्म लिया और कुंभकर्ण ने दंतवक्र के रूप में। शिशुपाल और दंतवक्र दोनों का अंत भगवान कृष्ण ने किया। तीनों जन्मों से अंत होकर जय विजय वापस अपने वैकुंठ धाम चले गए।
एक बार ऋषि विश्रवा और केकसी पुत्र रावण, कुंभकर्ण और विभीषण ने ब्रह्मा जी का तप किया। तप से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी प्रकट हुए और कहा, हम तुम्हारे तप से प्रसन्न हुए, वर मांगो। रावण, प्रभु मुझे वर दीजिए कि मुझे ना देवता, गंधर्व, पशु, पक्षी न किन्नर मार सके। ब्रह्मा जी, और नर? रावण, नर को मैं खुद ही देख लूँगा। ब्रह्मा जी, तथास्तु। विभीषण, प्रभु मुझे नारायण यानी विष्णु जी की भक्ति का वर दें। ब्रह्मा जी, तथास्तु। कुंभकर्ण के मन में इंद्रासन मांगने की चाह थी, जिसको जानकर देवताओं के मन में चिंता हो गई। फिर सब माता सरस्वती के पास गए और कहा, माता आप कुंभकर्ण की जिह्वा पर विराजमान होकर इंद्रासन को निद्रासन कहलवाइए। तभी माता सरस्वती कुंभकर्ण की जिह्वा पर विराजमान हो जाती हैं और कुंभकर्ण के मुख से कहलवाती हैं, कुंभकर्ण प्रभु मुझे निद्रासन का वरदान दे। ब्रह्मा जी, हमें हमेशा के लिए निद्रासन का वरदान देता हूँ। विभीषण, हमेशा के लिए सही नहीं।
ब्रह्मा जी, छः मास के लिए जागोगे और छः मास की निद्रासन में रहोगे। यह कहकर और सबको वरदान देकर ब्रह्मा जी चले जाते हैं। रावण ने अपने सौतेले भाई ऋषि विश्रवा और इंद्र वीणा पुत्र और धन के देवता कुबेर जी की लंका और पुष्पक विमान छीन लिया। रावण ने शंभु यानी शिव सहित कैलाश को उठा लिया। शिव जी ने अपने बाएं पैर के अंगूठे से कैलाश को नीचे कर दिया, जिससे रावण के हाथ उसके नीचे दब गए और रावण को दर्द हुआ। रावण ने उस दर्द में एक स्तोत्र गाया। इससे प्रसन्न होकर शिव जी ने उस स्तोत्र को शिव तांडव स्तोत्र का नाम दिया और उसको दशानन से रावण का नाम दिया। इससे पहले रावण का नाम दशानन था। वरदान सारे पाकर और ये कर कर उसने पूरी दुनिया पे अत्याचार किया। ऋषि विभांडक तप किया करते हैं। इंद्रदेव उनके तप से डर के कि कहीं उनसे उनका इंद्रासन न छिन जाए। इंद्रदेव मन में, कहीं ऋषि विभांडक मुझसे मेरा इंद्रासन न छीन लें, मुझे कुछ तो करना होगा। इंद्रदेव उर्वशी के पास जाते हैं। इंद्रदेव, उर्वशी तुम जाओ और ऋषि विभांडक का तप भंग करो। उर्वशी, जैसी आपकी आज्ञा। जब ऋषि विभांडक सरोवर में स्नान करने जाते हैं तभी उर्वशी वहाँ पे कामुक रूप में आती है। उर्वशी को देख के ऋषि विभांडक का मन कामुक हो जाता है, जिससे ऋषि का वीर सरोवर में ही स्खलित हो जाता है, जिससे ऋषि विभांडक का तप भंग हो जाता है। फिर उर्वशी और ऋषि विभांडक वहाँ से चले जाते हैं। उन दोनों के जाने जाते ही सरोवर पे एक हिरनी आती है। वो जल पीती है, पर हिरनी जल के साथ ऋषि विभांडक का वीर भी पी जाती है। वीर के पीने से हिरनी गर्भ धारण कर लेती है। बाद में हिरनी एक बालक को जन्म देती है, जिसके सर पे एक सींग होता है। जन्म देते ही हिरनी कन्या रूप में आके वहाँ वहाँ बालक को छोड़ के चली जाती है। वो हिरनी एक शापित कन्या थी। उस कन्या को कैसे शाप मिला ये मैं आपको बताता हूँ। ब्रह्मा जी ने उस देव कन्या को हिरनी बनने का शाप दिया था। ब्रह्मदेव, तुमको मैं हिरनी बनने का शाप देता हूँ। देव कन्या, भगवान मुझे इस शाप से मुक्त कीजिए। ब्रह्मदेव, जब तुम ऋषि पुत्र को जन्म दोगी तब तुम इस शाप से मुक्त हो जाओगी।
तभी जैसे हिरनी ने ऋषि पुत्र को जन्म दिया, वो अपने लोक चली गई। हिरनी के जान जाते ही ऋषि विभांडक वहां आते हैं और उस बालक को अपने हाथ में ले ले जाते हैं। ऋषि विभांडक, तुम्हारे सर पे सींग है, इसलिए तुम श्रृंगी के नाम से जाने जाओगे। यही है ऋषि श्रृंगी।